आप लोगों ने सरकार बनाते वक्त कहा था कि 100 दिन के अंदर अपराधी प्रदेश छोड़कर भाग जाएंगे या सलाखों के पीछे होंगे। आज 5 साल के बाद एक पूरे शहर पर कब्जा हो जाता है, ऐसा लगता है कि पूरे शहर को घेर लिया है, उपद्रव होता है, पुलिस बिल्कुल नाकाम नजर आती है, पत्थरबाजी होती है और यह सब कुछ तब होता है जब थोड़ी दूर पर राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, राज्यपाल सब कुछ मौजूद हैं। कैसे देखा जाए, क्या खाकी के इकबाल पर यह गंभीर सवाल नहीं है?
धन्यवाद शुभांकर, आपने शुभकामनाएं दी इसके लिए। और जहां तक आपने कहा कि पूरा शहर कब्जे में आ गया, तो मैं थोड़ा इसको आपको संशोधित करना चाहूंगा। हमारी पुलिस अगर मुस्तैद नहीं होती, हमारी अगर इंटेलिजेंस के लोग अगर मुस्तैद नहीं होते, ये बात आपकी सही है कि बहुत सुनियोजित तरीके से हिंसा फैलाने का प्रयास था, ना सिर्फ कानपुर में बल्कि उत्तर प्रदेश में तमाम हिस्सों में, तमाम इलाकों में। और जो तारीख चुनी गई थी, जो दिन चुना गया था, वो भी आपको पता है कि जुमे की नमाज के बाद का वक्त चुना गया था। लेकिन हमारी एजेंसियां सतर्क थी, हमारी इंटेलिजेंस की सूचना थी, बिल्कुल इनपुट था, प्रॉपर इनपुट था, और यही कारण है कि इनके मंसूबे कामयाब नहीं हो पाए। बहुत सारे लोग थे जिन्होंने साजिश रची थी, एक बहुत प्लान तरीके से लोग इकट्ठा हुए, उनको पता था कि नमाज के दौरान लोग इकट्ठा होते हैं, उसके बाद उनको कैसे भड़काना है, उनको भड़का के कैसे सड़क पर उतारना है। लेकिन निश्चित तौर पे ये बड़ी कामयाबी हमारी पुलिस फोर्स की है, हमारी इंटेलिजेंस टीम की है कि उन्होंने वक्त रहते ही अपनी तैयारी रखी। और आप देखिए जैसे ही शुरुआत हुई है, पुलिस, मुझे लगता है कि कुछ मिनटों में पुलिस वहां पर पहुंची है, एक मजबूत कार्रवाई की गई है, उनको रोका गया है और उस पूरे इलाके को आप पता कर लीजिए पूरी तौर पर शांति है, कहीं कोई उपद्रव नहीं है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है और उत्तर प्रदेश में भी शांति है। हालांकि प्रयास ये किया गया था उत्तर प्रदेश को अराजकता की आग में झोंका जाए।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। हालांकि देखने का तरीका होता है सर, एक ग्लास में आधा पानी भरा है, आधा खाली है, ये अलग अलग नजरिया होता है। अरविंद कुमार जैन सर, क्योंकि आप न्यूट्रल पक्ष के हैं, मैं समझना आपसे चाहूंगा। शलभ जी पॉलिटिकल पार्टी से, वो कह रहे देखिए 12 घंटे में कार्रवाई कर दी, लेकिन 28 तारीख को एक ऐलान किया जाता है जेल भरो आंदोलन का, 3 तारीख के लिए बाद में डेट बदली जाती है। गलियों से हजारों लोग निकल आते हैं, पत्थरबाजी होती है, पुलिस वाले भी घायल होते हैं, सुरक्षा को लेकर बहुतेरे सवाल खड़े होते हैं। क्या इस बात में कि 12 घंटे में मुख्य आरोपी पकड़ा गया, सारी बातें छिप जाती है? ये ग्लास भरा है या आधा खाली, किस नजर से देखा जाए?
देखिए, इसमें सरासर धोखा किया गया है। मेरी कानपुर के पुलिस अधिकारियों से बात हुई, ये इनकी जो कॉल थी उसको जो है वो उन्होंने वापस ले लिया था। उसके बावजूद ये जुम्मे की नमाज के बाद इन्होंने इस बात का एडवांटेज उठाया कुछ चंद लोगों ने, क्योंकि फोर्स कानपुर नगर का बड़े पैमाने पर कानपुर देहात गया हुआ था प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर की ड्यूटी में, वो बड़ी महत्वपूर्ण ड्यूटी होती है पुलिस के लिए, उसका इन्होंने एडवांटेज उठाया, पर वो कुछ समय ही रह पाया। पुलिस कमिश्नर समेत सब लोग स्वयं मौके पे पहुंच गए और उसके बाद सख्ती से उसको काबू किया गया। ये जो एरिया है ये बड़ा टिपिकल है और कुछ हद तक काफ़ी मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया है, इसका पुराना इतिहास भी रहा है।
और सख्ती से कार्रवाई अब हो रही है। और मैं समझता हूं कि आगे आने वाले 2-4 दिनों में एक ऐतिहासिक कार्रवाई होगी ऐसे दंगाइयों पे, जिससे कि उनको सबक मिल सके।
ठीक है, नहीं सबक मिलेगा उसको लेकर सवाल हम पूछेंगे, कई मेहमान हैं, लेकिन अरविंद जी एक छोटा सवाल आपसे और पूछ लेता हूं मैं। अगर आप कह रहे हैं कि उन्हें डार्क में रखा गया तो भी क्या यह इंटेलिजेंस फेलियर नहीं है? पुलिस प्रशासन को पता होना चाहिए था, अगर नहीं पता है तो इसे इंटेलिजेंस फेलियर का नाम दिया जाए या ना दिया जाए?
नहीं, देखिए, इसको एज सच इंटेलिजेंस फेलियर जो कहा जाता है, LIU का बहुत सीमित फोर्स होता है। मेन इंटेलिजेंस होती है जो थाने की होती है, चौकी की होती है, बीट कांस्टेबल्स की होती है। उनके लेवल पे मुझे पता नहीं कि कुछ कहीं पे कोई लापरवाही रही, इसकी भी जांच होगी और अगर निश्चित उसमें कोई दोषी पाया जाएगा तो दंडित किया जाएगा। कोई भी नहीं चाहता कि प्रदेश में इस प्रकार का हो। मैं समझता हूं, देखिए, पिछले पीएम के विजिट में भी गड़बड़ करने की कोशिश की गई थी कानपुर में, उसका भी पर्दाफाश हो गया था, तुरंत गिरफ्तारियां हुई थी और इसमें भी सख्त सख्त कार्रवाई होगी।
जी ठीक है।